Hello everyone, welcome back to our channel. आज की वीडियो जो है हमारी मैथ से रिलेटेड नहीं है। आज मैं बताऊंगी आपको उत्तराखंड और उससे रिलेटेड चीज़ें और कुछ शॉर्टकट्स, जो शॉर्ट ट्रिक्स मैंने अपने एआरओ के जो प्रीलिम्स हुआ था उसमें यूज़ की थी और उसमें मेरे बहुत अच्छे नंबर आए थे। मैंने एआरओ में फ़र्स्ट टाइम अपना उत्तराखंड पढ़ा था और मेरा काफ़ी अच्छा स्कोर रहा था उत्तराखंड वाले पोर्शन में। तो कौन कौन सी शॉर्ट ट्रिक्स है, और उसके साथ एक बात है कि आपको बस शॉर्ट ट्रिक्स पे ही डिपेंड नहीं रहना है, आपको उसके बाद चीज़ें रिलेट करनी आनी चाहिए, कैसे आपको उनको रिलेट करना, वो सब चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। तो आज हम करेंगे अपना नदी तंत्र, उत्तराखंड नदी तंत्र। कौन कौन सी मुख्य नदियां हैं उत्तराखंड में वो आगे वन बाय वन मैं आपको बताती रहूँगी और उससे रिलेटेड शॉर्ट ट्रिक्स जो हैं वो मैं आपको बताऊंगी। सबसे पहले हम पढ़ रहे हैं यमुना नदी, यमुना तंत्र। अब इसकी कौन सी सहायक सहायक नदियां हैं वो मैं आपको नीचे बताती हूँ। तो सबसे पहले इसका जो उद्गम है, कहाँ से यमुना नदी निकलती है और इसकी उत्तराखंड में जो है लंबाई कितनी है। तो उत्तरा यमुना नदी है जो ये निकलती है आपकी बंदरपूंछ पर्वत से, और जो हिमनद है यानी ग्लेशियर है, वो ग्लेशियर कौन सा आपका यमुनोत्री, इसीलिए हम बोलते हैं यमुना, नाम इसका यहीं से पड़ा है यमुनोत्री। ये निकलती है आपकी यमुनोत्री ग्लेशियर से। और स्थान कौन सा है, यमुनोत्री कांठा। ये आपका हो गया यमुना का उद्गम स्थान। अब यहाँ पे एक इसकी सहायक नदी है टोंस नदी, ये आपके शॉर्ट ट्रिक्स में नहीं आई थी तो इस वजह से मैंने इसको बताया। पहले मैं आपको इसकी सारी जो सहायक नदियाँ उसके बारे में बता दूँ। और उत्तराखंड में जो यमुना की लंबाई है वो है आपकी 136 किलोमीटर। अब हम इसकी सहायक नदियाँ देखते हैं। अब देखिए यहाँ पे एक आपको लाइन दिख रही होगी, ऋषि ने हनुमान को कृष्ण के कमल आसन पर गिराया। आपको बार बार बोलना है, ऋषि ने हनुमान को कृष्ण के कमल आसन पर गिराया। अब देखो ऋषि से आपका हो गया ऋषि गंगा, जिसके आगे मैंने गोला, गोला बनाया ये आपके खाली है, इसमें कुछ नहीं है। हनुमान से हो गया आपका हनुमान गंगा, कृष्ण से हो गया आपका कृष्णा गाड़, कमल से हो गया आपका कमल गाड़, आसन से हो गया आपका आसन नदी, गिरी से आपका गिरी गंगा और या से यमुना नदी। तो फिर से आप बोलिए, ऋषि ने हनुमान को कृष्ण के कमल आसन पर गिराया। तो ये आपकी क्या हो गई है, यमुना की सारी सहायक नदियां। अब इससे रिलेटेड ये होता है कि वो यमुना पे कहाँ, यमुना से जो संगम होता है वो किस स्थान पर होता है। मेन जो क्वेश्चन बनता है अगर किसी का बनता है तो ये होता है कि ये वाली नदी किस नदी की सहायक नदी है और कहाँ पे वो यमुना से मिलती है। तो मेन मेन जो नदियाँ हैं वो हमने ली है। तो ऋषि गंगा जो है इसका उद्गम स्थान है आपका बंदरपूंछ ग्लेशियर और जानकी चट्टी स्थान पर ये यमुना से मिलती है। हनुमान गंगा है, इसका भी बंदरपूंछ ग्लेशियर है और ये आपकी हनुमान चट्टी स्थान पर मिलती है। कमलगाड़ का उद्गम नहीं है।
मतलब यहाँ पे मैंने नहीं मेंशन किया, यहाँ पे जो मेन मेन नदियाँ हैं वही मैंने ली हैं। कमलगाड़ आपकी मिलती है नौगांव उत्तरकाशी में। आसन नदी है ये रामपुर मंडी मिल, रामपुर मंडी में यमुना से मिलती है, रामपुर मंडी आपकी देहरादून में है। उसके बाद है गिरिगाड़। गिरिगाड़ बेसिकली हिमाचल प्रदेश की नदी है, इसका जो उद्गम है ये हिमाचल प्रदेश में होता है। उसके बाद ये दून में आके यमुना नदी से, यमुना नदी से मिल जाती है, दून यानी देहरादून में मिल जाती है। उसके बाद जो एक नदी जो सबसे मुख्य नदी है यमुना की सहायक नदियों में, वो है हमारी टोंस नदी। वो इस फॉर्मूले में नहीं है, उसको आप अलग से याद करोगे। बाकी ये सारी जो नदियां हैं ये आपकी इस लाइन में आ गई है। अब हम पढ़ते हैं अपनी टोंस नदी के बारे में। टोंस नदी को ही हम तमसा नदी भी कहा जाता है। अगर आपसे कहीं पे पूछा जाता है कि तमसा नदी किस नदी का नाम है तो वो है टोंस नदी। और इसका उद्गम स्थान वही बंदरपूंछ पर्वत और ग्लेशियर कौन सा आपका स्वर्गारोहिणी ग्लेशियर। और जो टोंस नदी है ये आपकी विकासनगर या कालसी डाक पत्थर के बीच आप यमुना से मिल जाती है। और ये आपको मैं बता चुकी हूँ कि यमुना की कुल लंबाई उत्तराखंड में कितनी है, 136 किलोमीटर। लंबाई बेसिकली नहीं पूछी जाती है, लेकिन अभी मैं आपको बताऊंगी कि ये लंबाइयाँ क्यों लिखी हैं, तो इस वजह से आप आगे जाके समझेंगे कि किस लिए लिखी है। तो आपने जो है मेन इनकी उद्गम स्थान याद रखना है और सहायक नदियाँ याद रखनी है। अब हम बढ़ते हैं अपनी गंगा नदी की तरफ। अब जो गंगा नदी है यहाँ पे देखिए आप, मैंने लिखा है गंगा तंत्र। गंगा तंत्र दो भागों में बटा हुआ है, एक है अलकनंदा उप, उपतंत्र और दूसरा है आपका भागीरथी उपतंत्र। तो जो मेन भागीरथी है जो कि गंगोत्री से निकलती है, हम आज तक पढ़ते आए हैं कि गंगा गंगोत्री से निकलती है, लेकिन गंगा नहीं निकलती है गंगोत्री से, भागीरथी का उद्गम स्थान होता है गंगोत्री में। और जो भागीरथी देवप्रयाग में जाके अलकनंदा से मिल जाती है और उसके बाद देवप्रयाग के बाद इसका नाम गंगा पड़ता है। गंगोत्री से और देवप्रयाग तक इसका नाम भागीरथी रहता है। तो अब देखिए गंगा तंत्र है देवप्रयाग के बाद, और इसकी लंबाई कितनी है 96 किलोमीटर, क्योंकि ये देवप्रयाग से और हरिद्वार तक है 96 किलोमीटर। गंगा की लंबाई उत्तराखंड में कितनी हो गई 96 किलोमीटर। अब देखिए मैंने बताया था आपको कि गंगा तंत्र है ये दो भागों में बटा हुआ है, भागीरथी और अलकनंदा। तो भागीरथी हम सबसे पहले जो, जो मेन गंगा निकलती है वो निकलती है आपकी उत्तरकाशी। अब देखिए एक कन्फ्यूज़न ये होता है कि गंगा गंगोत्री से निकलती है या फिर गोमुख से निकलती है। तो मैं आपको अभी पहले भी बताया था कि एक होता है स्थान और दूसरा होता है ग्लेशियर या हिमनद। तो गंगोत्री जो है वो ग्लेशियर है और स्थान आपका क्या है, गोमुख है। तो जो भागीरथी नदी है वो उत्तरकाशी जिले के गंगोत्री ग्लेशियर के गोमुख न, गोमुख स्थान से निकलती है। तो ये भागीरथी उपतंत्र हो गया।
अब मैं आपको पहले गंगा की सहायक नदियाँ बताती हूँ, उसके बाद मैं भागीरथी और अलकनंदा की सहायक नदियाँ आपको बताऊंगी। और भागीरथी की जो लंबाई है, क्योंकि वो गंगोत्री से निकल गई और देवप्रयाग तक वो चल रही है, यहाँ पे फिर वो अलकनंदा से मिलेगी और अलकनंद अलकनंदा से आगे फिर गंगा कहलाएगी। तो गंगोत्री से और देवप्रयाग तक भागीरथी की लंबाई कितनी होगी, 205 किलोमीटर। अब यहाँ पे है गंगा नदी। गंगा नदी की जो सहायक नदियाँ हैं वो है, आप उस, आपके लिए वो फॉर्मूला हो गया, रामचंद्र ने अपने यार के लिए बेकार सॉन्ग गाया। बार बार दो तीन बार इस लाइन को बोलिए, रामचंद्र ने अपने यार के लिए बेकार सॉन्ग गाया। और बस ये फॉर्मूला ही याद नहीं रखना है आपको, ये नदियाँ जो लिखी हैं उसको भी पता होना चाहिए कि ये यार वर्ड हो रहा है तो ये किसके लिए यूज़ हो रहा है। तो देखिए अगर मैं बोलूँ रामचंद्र, तो रामचंद्र का मतलब है रामगंगा, राम का मंद मतलब है रामगंगा, चंद्र का मतलब हो गया चंद्रभागा, यार का मतलब हो गया नयार नदी, बेकार का मतलब हो गया बाकरा नदी, और सॉन्ग से हमारा है सॉन्ग नदी, और गंग, गया गया का जो है वो गंगा नदी। तो ये क्या हो गई है, गंगा नदी की सहायक नदी। अब हम देखते हैं अपने आगा आगे। तो मेन जो है भागीरथी और अलकनंदा की सहायक नदियां हैं जो कि एग्जाम में ज़्यादातर पूछी जाती है। अब देखिए भागीरथी की सहायक नदियां हैं, यहाँ पे लिखिए, जानवी रुद्र के असीम प्रेम में भीगी सी भाग चली। आप तीन चार बार फिर से वो लाइन बोलिए, जानवी रुद्र के असीम प्रेम में भीगी सी भाग चली। जानवी से आपका जानवी नदी, रुद्र से हो गया रुद्र गंगा, असीम से हो गया असीम गंगा, प्रेम में मैंने इसको ब्लैंक किया हुआ है, भीगी से हो गया भिलंगना, और सी से हो गया सिया गंगा, और भाग से हो गया भागीरथी, क्योंकि ये भागीरथी की सहायक नदियां हैं। तो लास्ट में मैं उन नदियों के बारे में लिख दे रही हूँ जिसकी ये सहायक नदियां हैं। अब देखिए कौन कहाँ से निकलता है और किस कहाँ पे जाके उसका भागीरथी से संगम होता है। तो जो रुद्रगंगा है वो आपकी निकलती है रुद्रगेरा ग्लेशियर से, और इसका जो संगम होता है, इसका शुरू में इसका आपका भागीरथी के साथ संगम हो जाता है गंगोत्री धाम के ऊपर। उसके बाद है जानवी नदी, ये निकलती है आपकी थांगला दर्रा से। जब हम दर्रे पढ़ेंगे उसका भी बहुत अच्छा शॉर्टकट है, आपको उसके लिए कुछ ज़्यादा डिटेल पढ़ना ही नहीं है, बस वो शॉर्टकट याद कर लीजिए, आपके सारे दर्रे उसमें क्लियर हो जाएंगे। और भैरव घाटी में जाके ये भागीरथी से मिल जाती है। फिर है असीम गंगा, ये निकलती है डोंडी ताल से। इस तालों का भी, ताल और झीलों का भी शॉर्टकट बना हुआ है, इसकी अगली क्लास में वो मिलेगा आपको। डोंडी ताल से निकलकर ये आपका गंगोरी में जाके भागीरथी से इसका संगम हो जाता है। उसके बाद आती है भिलंगना। भिलंगना नदी निकलती है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, खतलिंग ग्लेशियर से, इसे मार्क कर लीजिए आप। भिलंगना नदी का उद्गम स्थान बहुत बार पूछा जाता है और ये निकलती है आपकी खतलिंग ग्लेशियर से। और गणेश प्रयाग, गणेश प्रयाग टिहरी का पुराना नाम है, तो ये टिहरी में जाके, गणेश प्रयाग में जाके इसका भागीरथी से संगम हो जाता है। अब मैंने यहाँ पे चार छोटी छोटी और नदियाँ लिखी हुई है, मेद गंगा, दूध गंगा, धर्म गंगा और बाल गंगा। ये है आपकी भिलंगना की सहायक नदियाँ। तो आप देखिए धर्म और दूध को आप कोरिलेट कर सकते हैं और बाल को भी कर सकते हैं कि बाल को दूध आ, मतलब दूध पिलाते हैं। इन तीनों चारों चीज़ों को आप आपस में कोरिलेट करके, और ये है आपकी भिलंगना की सहायक नदियाँ जो कि, और ये भिलंगना बहुत इंपॉर्टेंट है और कहाँ से निकलती है और कहाँ पे जाके ये भागीरथी से मिलती है। अब है हमारे पास अलकनंदा नदी, उप, अलकनंदा उपतंत्र, जो कि गंगा का ही, गंगा तंत्र का सेकंड पार्ट है। अब इसका जो प्राचीन नाम है ये है विष्णु गंगा, और इसकी उत्तराखंड में लंबाई है एक सौ पचानवे किलोमीटर, क्योंकि सतोपंथ ग्लेशियर से निकलती है, सतोपंथ शिखर से निकल के और देवप्रयाग तक इसकी लंबाई कितनी है एक सौ पचानवे किलोमीटर। पहले इसका उद्गम देख लेते हैं। तो जैसे आपने देखा कि जो भागीरथी निकली थी वो उत्तरकाशी से निकली थी, लेकिन जो अलकनंदा निकलती है वो हमारी चमोली डिस्ट्रिक्ट से निकलती है। और शिखर कौन सा है, सतोपंथ शिखर, और ग्लेशियर कौन सा, अलकापुरी बांक हिमनद। तो जो मेन इंपॉर्टेंट है ये है आपका सतोपंथ ग्लेशियर। पूछा जाता है कि अलकनंदा का अगर उद्गम कहाँ है, तो I hope कि आपका ये क्लियर हो गया कि गंगा एक्चुअली में है कौन सी वाली। तो गंगा जो है वो भागीरथी है मेन, और अलकनंदा यहाँ चमोली से आती है और लास्ट में ये देवप्रयाग में इनका संगम हो जाता है। जो उत्तरकाशी वाली आपकी भागीरथी है और चमोली वाली आपकी अलकनंदा है, जो कि सतोपंथ ग्लेशियर से निकलती है। अब हम इसके वन बाय वन सहायक नदियाँ देखते हैं और उसी में हमारे सारे पंच प्रयाग आएंगे। पंच प्रयाग मैं आपको अलग से बताऊंगी, अभी मैं बस उसका आ, बता देती हूँ कि कहाँ पे कौन-कौन से संगम हो रहा है। अब इसका फॉर्मूला है कि ऋषि ने मंद स्वर में बालक को लक्ष्मण विरह की कथा सुनाकर पाप अलकनंदा में धोए। तो जब आप इन लाइंस को, मैं फिर से बोल रही हूँ कि तीन चार बार पढ़ लेते हैं तो ये लाइन अपने आप ही घुस जाती है, और कुछ भी काम कर रहे हैं आप बार बार ये लाइन बबड़ाते रहिए, आपको अपने आप याद हो जाएंगी, इतना कोई इसमें वो नहीं है। तो अब ऋषि से आपका हो गया है ऋषि गंगा, मंद से हो गया मंदाकिनी, स्वर से हो गया सरस्वती, बालक से हो गया बालखिल्य, लक्ष्मण से हो गया लक्ष्मण गंगा, विरह से हो गया विरही गंगा, पाप से हो गया पाताल गंगा, और अलकनंदा तो हम अलकनंदा ही पढ़ रहे हैं। और यहाँ पे जो ना आया है इससे है आपका नंदाकिनी, और धोए से है आपका पश्चिमी धौली गंगा। तो ये जो मेन नदियाँ हैं वो आपको पता होनी चाहिए। अब सबसे पहले आता है आपका ऋषि गंगा। तो ऋषि गंगा का जो उद्गम है वो है आपका नीलकंठ पर्वत, और शुरू में ही ये बद्रीनाथ में इसका संगम अलकनंदा से हो जाता है।
अब उसके बाद है वन बाय वन मैंने लिखी हुई हैं मंदाकिनी। इसमें भी मैंने आपको सीक्वेंस वाइज प्रयाग नहीं दिए हैं, वो मैं आपको आगे बताऊंगी, अभी मैं बस आपको बता रही हूँ। मंदाकिनी जो है ये चौराबाड़ी ताल से निकलती है। जो केदारनाथ में आपकी आपदा आई थी वो मंदाकिनी नदी वहीं पे बहती है और उसी वजह से चौराबाड़ी ताल में ही जो ग्लेशियर टूट के गिरा था जो भी था उसमें, और मंदाकिनी के साथ वो काफ़ी मलबा वगैरह आया था। और ये जो इसका संगम होता है मंदाकिनी का वो रुद्रप्रयाग में होता है। फिर आती है आपकी सरस्वती नदी। सरस्वती नदी का जो उद्गम है वो है देवताल झील और केशव प्रयाग में, ये देखिए आपके दो प्रयाग हो चुके हैं। केशव प्रयाग में सरस्वती नदी का संगम अलकनंदा से हो जाता है। तीसरी आती है आपकी नंदाकिनी नदी, ये निकलती है आपकी नंदा घुंघटी से और नंद प्रयाग में अलकनंदा से इसका संगम हो जाता है। अब देखिए आपके तीन प्रयाग हो चुके हैं, जो हमारे पांच प्रयागों में से तीन प्रयाग यहाँ पे हो चुके हैं। चौथी है आपकी बालखिल्य नदी, ये निकलती है आपकी तुंगनाथ से। तुंगनाथ भी आपका जब पंच केदार होंगे उसमें भी आपका ये पांचों केदार भी बता दिए जाएंगे। और ये अलकापुरी नामक स्थान में अलकनंदा से मिल जाती है। ये फिर है लक्ष्मण गंगा, ये निकलती है आपकी हेमकुंड ग्लेशियर से और गोविंद घाट नामक स्थान पे, गोविंद घाट सिखों का बहुत माना, वो सिखों का बहुत पवित्र स्थान है, वहाँ पे जाके ये अलकनंदा से मिल जाती है। फिर है विरही गंगा, ये जोशीमठ में आपकी अलकनंदा से मिलती है। पाताल गंगा भी आपकी जोशीमठ में अलकनंदा से मिल जाती है। फिर है पश्चिमी धौली गंगा, ये है आपकी विष्णु प्रयाग में मिलेगी। पांचवा प्रयाग आपका ये हो गया है और निकलती है धौलागिरी श्रेणी से। अभी मैं ये जो लिखी हुई है ये भी बताती हूँ ये क्या है। फिर है पिंडर नदी, ये फोर्थ आपका वो हुआ था, फोर्थ प्रयाग, और कर्ण प्रयाग आपका पांचवा प्रयाग हो गया। पिंडर नदी निकलती है पिंडारी ग्लेशियर से और कर्ण प्रयाग में जाके ये अलकनंदा से मिल जाती है। अब यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है ऋषि गंगा, गणेश गंगा, कियोगाड़ और गिरथी। ये क्या है? ये धौली, पश्चिमी धौली गंगा की सहायक नदियां हैं। तो इसको आप ऐसे पढ़ सकते हो, ऋषि गणेश कियो गिरथी, मतलब आप क्वेश्चन पूछ रहे हो ऋषि गणेश कियो गिरथी, तो उसका आंसर दोगे आप धौली गंगा में गिरथी, ऋषि गणेश कियो गिरथी, धौली गंगा में गिरथी। तो ये इसकी सहायक नदियां हो गई। अब हम आगे देखते हैं। अब है हमारे पास काली नदी। काली नदी जो है ये सबसे बड़ी नदी है। अभी मैं बताती हूँ आपको क्यों है। काली नदी सबसे बड़ी है और सबसे अपवित्र नदी भी ये मानी जाती है उत्तराखंड की काली नदी। इसी को ही शारदा तंत्र भी कहते हैं। और जो लोकल लैंग्वेज है उसमें इसको काला पानी गाड़ या फिर काली गंगा कहा जाता है। अब इसका उद्गम स्थान हम देख लें तो उद्गम स्थान है काली गंगा का पिथौरागढ़। और श्रेणी कौन सी है? श्रेणी यानी पर्वत श्रेणी, ये है जैक्सर श्रेणी जो कि लिपुलेख दर्रे के पास है। और स्थान है हमारा काला पानी व्यास आश्रम। और सबसे इसकी जो लंबाई है वो है दो सौ बावन किलोमीटर। तो उत्तराखंड की अगर सबसे बड़ी लंबी नदी की बात की जाए तो वो है आपकी काली नदी। आपको ध्यान रखना, आपको गंगा नदी नहीं लिखनी है क्योंकि गंगा देवप्रयाग के बाद बनती है और जो कि हरिद्वार तक चलती है, तो आपको गंगा सबसे बड़ी नहीं है। उससे पहले वो भागीरथी रहती है, इस वजह से गंगा सबसे बड़ी लंबी, सबसे लंबी नदी नहीं मानी जाती। जो काली नदी है उसकी लंबाई उत्तराखंड में सबसे ज़्यादा है। अब हम काली नदी की सहायक नदियाँ देखते हैं। अब देखिए यहाँ पे आपको काली नदी के मैंने लिखा हुआ है कि सबसे अपवित्र नदी है। प्राचीन ग्रंथों में भी इसको अपवित्र माना गया है और ये सबसे अपवित्र नदी इसीलिए कही जाती है और सबसे लंबी नदी है उत्तराखंड की। अब देखिए इसका फॉर्मूला है काली खुट्टी धोके गोरी बना। अब उत्तराखंड में गढ़वाली लैंग्वेज में खुट्टी बोला जाता है पैरों के लिए, तो आपको क्या करना है, काली खुट्टी धोके गोरी बना। तो इसकी सहायक नदियाँ हो गई, काली से हो गया आपका काली नदी, खुट्टी से हो गया कुठियांगटी, धोखे के लिए मैंने लिखा है पूर्वी धौली गंगा। पश्चिमी धौली गंगा जो थी वो आप देख चुके हैं, वो अलकनंदा की सहायक नदी थी, ठीक है, वो पश्चिमी धौली गंगा और वो आपका एक प्रयाग भी बना रही थी। और पूर्वी धौली गंगा है ये कुमाऊं क्षेत्र की नदी है, ठीक है, धोखे के लिए हो गया आपका पूर्वी धौली गंगा और गौरी, गौरी से हो गया आपका गौरी गंगा। तो ये देखिए अब इसके बाद है यहाँ पे इसके उद्गम स्थल और संग, इसका संगम काली नदी से। देखिए कुठियांगटी जैक्सर श्रेणी से निकलती है और गूंजी में ये काली नदी से मिल जाती है। पूर्वी धौली गंगा ये निकलती है आपकी गोवन खाना नदी से, ये एक नदी है उसी के ऐसे उससे ही निकल जाती है और खेला तवा घाट में ये आपकी काली नदी से मिल जाती है। लास्ट जो इम्पोर्टेंट नदी है और जिससे क्वेश्चन बनता है ये है गौरी गंगा। और गौरी गंगा निकलती है मिलम ग्लेशियर से और जौलजीवी में ये काली नदी से मिल जाती है और जौलजीवी में एक मेला भी लगता है, इसीलिए जौलजीवी को गौरी और काली नदी का संगम बोला जाता है। गौरी और काली का जो संगम है वो कहाँ पे है, जौलजीवी में। तो ये वाला इंपॉर्टेंट है, ये आपको ध्यान रखना है। अब हमारे पास सरयू नदी की सहायक नदियाँ, और सरयू को, काली को सबसे अपवित्र जबकि सरयू को सबसे पवित्र नदी उत्तराखंड में माना जाता है। और इसकी नदियों का शॉर्ट, शॉर्ट ट्रिक्स है जो हमारे पास, राम सरयू में गौ माता को पानी पिलाए। अब देखिए राम सरयू में गौ माता को पानी मिलाए, पानी पिलाए। अब मैंने यहाँ पे लिखा नहीं है कि कौन सी नदी, तो राम से हो गया आपका रामगंगा, सरयू से हो गया आपका सरयू नदी, गौ माता से हो गया आपका गोमती नदी और पानी पिलाए से हो गया आपका पनार नदी। अब उसके बाद देखिए गोमती नदी का जो उद्गम स्थान है वो है डेबरा श्रेणी और बागेश्वर नामक स्थान पे बागेश्वर में ये सरयू नदी से संगम इसका हो जाता है। हमने जब अभी अपना पहले हिस्ट्री वाला पोर्शन पढ़ा था तो उसमें भी देखा था हमने कि सरयू नदी के तट पर बागेश्वर में उन्होंने अपने सारे जो डॉक्यूमेंट्स थे वो बहा दिए थे।
अब दूसरा है आपका रामगंगा। रामगंगा जो है आपकी ये निकलती है नामिक ग्लेशियर पर, ठीक है, नामिक ग्लेशियर से निकलती है और रामेश्वर तीर्थ नामक स्थान में सरयू से मिल जाती है। तीसरी आपकी पनार नदी जो कि कांकरी घाट नामक स्थान पे सरयू से मिलती है। तो आज हमने अपनी सारी जो नदियाँ थी उसकी शॉर्ट ट्रिक्स और पूरा नदी तंत्र जो उत्तराखंड का नदी तंत्र है वो हमने इसी में क्लियर कर लिया आपको। इससे ज़्यादा कुछ नहीं पढ़ना है, इसमें जो जो मेन चीज़ें थी वो सारी हो चुकी हैं। बस अब हम अगली वीडियो में मिलेंगे आपको, उसमें मैं आपको जो उत्तराखंड की झीलें एवं ताल हैं उनसे रिलेटेड कुछ शॉर्ट ट्रिक्स और बाकी जो जो मेन मेन पॉइंट्स हैं वो सारे उसमें कवर होंगे। तो तब मिलते हैं हम अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, good luck for your exam. ये।